दिव्याशर्मा www.myfitnessbeauty.com वो दो डाई मिनट नसों में खिचाव फील होता है पिंडलियों में दर्द फील होता है और सुबह उठने पर उसमें खिचाव दर्द, स्वैलिंग ये सब चीजे एठन फील होने लगती है तो आज इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है कि ये नस पे नस नहीं चड़े वो रात के टाइम वाली तो उसके लिए आपको क्या करके सोना चाहिए जिनकी भी नस पे नस चड़ती है पिंडलियों की तो उन्हें क्या करके सोना चाहिए और जब चड़ चुकी है तो उसका ट्रीटमेंट आप एक मिनट में कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस जो नस चड़ चुकी है उसके लिए क्या करना है आपने अपने हाथ की mid finger लेनी है mid finger जहां पे नाखुन खतम होता है और skin start होती है वहाँ पे exercise plus massage एक finger से आपने as a exercise और massage एक साथ करनी है ऐसा करने से नस पे नस चड़ी हुई ठीक हो जाती है इसके इलावा आपको बता दिये जाए कि अब वो इलाज जो next इसके साथ अपने कर सकते है कि अगर नस पे नस चड़ चुकी है तो क्या करना चाहिए उसके बाद बात करेंगे कि नस पे नस नहीं चड़े उससे पहले का इलाज क्या करने वाला है आपको कान के नीचे जो पॉइंट दिया गया है रेड पॉइंट वहाँ पे भी आपने दबाना है प्रेस करना है यानि एको प्रेशर विद मसाज इसी में भी यही करनी है ऐसा करने से भी नस पे नस चड़ी हुई एक मिनट में ठीक हो जाती है और एंटन और स्वेलिंग भी नहीं आती इसके बाद अब हम बात करते हैं ऐसे ट्रीटमेंट की कि हम ऐसा रात को रोज क्या करें जिसकी वज़े से ये प्रॉब्लम क्रियेट ही नहीं हो ये इसके लिए सर्फ आपको 30 सेकंड टू 40 सेकंड ही चाहिए जहां पे ये एरो की पिन है यानि हमने हाथ को सीधा करा सीधा करके टेडा कर लिया बाजू को बाजू को टेडा करने के बाद जो सेंटर के सेंटर वाली जगा है और जहां पर एरो का पॉइंट आ रहा है यानि कि जहां पर ये गोल्ड राउंड का बीच वाला हिस्सा जो हमारी स्किन का रहा है एरो का पॉइंट विद आ रहा है, उसे आपने दबा कर सोना है, सिरफ और सिरफ 30 से 40 से के लिए, अगर आप 30-40 से के लिए इसे हमेशा दबा कर सोते हैं, तो नस पे नस जिसकी पिंडलियों की चड़ती है, वो कभी नहीं चड़ेगी, क्योंकि ये हमारे नरव सिस्टम का एक पॉइंट है, जिसे एक ऐसा ट्रीटमेंट जिसके द्वारा जिसे करके आप उसको पहले ठीक कर सकते हैं, भी नस पे नस चड़े ही नहीं, इसके इलावा आपको हील नहीं पहननी चाहिए, और जिसकी नस पे नस बहुत जादा चड़ती है, उसे अपने बाजू को दबाने के साथ साथ अपने पैरों के नीचे तकिया लेके भी सोना चाहिए ताकि उनकी बाडी में ब्रेड का सर्कुलिशन बैटर रहे, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ असे शेयर करें, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइ करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की इंफोर्मिशन उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें, मिलते हैं एक और नहीं इंफोर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए, स्टे हल्दी, ऑल्वेज भी हैपी, थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो, ओके बाई